हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मैं दिनेश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Gs Planet के अंदर। सर आज हम बात करने वाले हैं आप लोगों के सामने EVS की क्विज नंबर थर्ड। सर आज कौन सी क्विज है EVS की? इन्वायरमेंटल साइंस की सर तीसरी क्विज है। अभी तक हम लोगों ने दो क्विज बिल्कुल अच्छे से डिस्कस कर ली है। जिस बच्चे ने अभी तक वो क्विज नहीं देखी है तो प्लीज़ प्लेलिस्ट के अंदर जाकर आप लोग उस क्विज को देखें और इस वीडियो को जल्दी से सारे बच्चे शेयर कर दीजिएगा। गुड आफ्टरनून बेटा जी, good afternoon, good afternoon to everyone. सभी विद्यार्थी प्यारे बच्चे नमस्कार उन सभी को। ठीक है, आप जल्दी से शेयर कर दीजिएगा, बहुत अच्छा सेशन होने वाला है। सर जो ये EVS है, एक चीज़ माइंड में डाल लेना सर, कोई सा ऐसा एग्ज़ाम है नहीं जिसके अंदर EVS के क्वेश्चन ना पूछे जाएं। सभी एग्जामों में EVS के क्वेश्चन आते हैं और मैं उन क्वेश्चनों को कवर करवा रहा हूं जो क्वेश्चन पहले EVS से आ चुके हैं और कुछ बनने के चांसेज हैं। टॉपिक वाइज क्यूज चल रही है भाई आपके। अभी तक दो टॉपिक अपन ने कवर कर लिए हैं, पर्यावरण सतत विकास और वह बायोडाइवर्सिटी जैव विविधता। आज जो सर हमारा थर्ड चैप्टर है वो कौन सी चैप्टर से आज क्यूज होने वाली है सर? आज जो क्यूज होगी हरित गृह प्रभाव, ग्रीन हाउस इफेक्ट, जलवायु परिवर्तन, ओजोन परत क्षरण और वह वन्य एवं वन्य जीव, मतलब इनसे रिलेटेड सर आज जो ये क्यूज है ये थर्ड नंबर की क्यूज है। प्यारे बच्चों जल्दी से शेयर कर दीजिएगा, आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट मैं नहीं करूंगा। आज की क्विज का सबसे पहला क्वेश्चन है सर आप लोगों के सामने कि जो सर ग्रीन हाउस गैस होती है, ठीक है, ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना सबसे पहले किसने की थी, या सबसे पहले ग्रीन हाउस गैसों के बारे में डिस्क्राइब करने वाले वैज्ञानिक का क्या नाम था प्यारे बच्चों? ए ऑप्शन ए है सी सी पार्क ने, जे एन जेफर्स ने, या जोसेफ फोरियर ने, या फिर एल जॉबलर ने। जल्दी से बता दो इन चारों साइंटिस्ट में ऐसा कौन सा वैज्ञानिक था जिन्होंने सर्वप्रथम ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना की थी। जल्दी से बता दो प्यारे बच्चों। तो सर्वप्रथम ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना करने वाले जो वैज्ञानिक थे उनका नाम क्या था बच्चों? जोसेफ फोरियर थे, जिन्होंने ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना की थी प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन है सर, सेकंड नंबर का क्वेश्चन क्या है सर आप लोगों के सामने, मानव की कौन सी क्रिया जलवायु से सर्वाधिक प्रभावित होती है? भाई यहाँ पर ऐसी कौन सी क्रिया है जो जलवायु से सर्वाधिक जो प्रभावित होती है मनुष्य की? मत्स्य उद्योग, खनन या निर्माण का कार्य या कृषि, जो फसल वगैरह होते हैं वो। तो जल्दी से बता दीजिएगा कि जलवायु में अगर थोड़ा बहुत चेंजेज आए तो ऐसी कौन सी क्रिया है जो मनुष्य करता है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होती है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर जो कृषि का कार्य होता है, ठीक है, कृषि क्या होती है, सर्वाधिक प्रभावित होती है मानव की वह क्रिया है जो जलवायु से सर्वाधिक परिवर्तित। आपको पता है ना कि मौसम अगर काफ़ी तेज़ बारिश आ जाए, ये ओले वगैरह पड़ने लग जाए तो पूरी फसल नष्ट के हो जाती है, आपके इतनी मेहनत बेकार हो जाती है किसान की। तो आई बात सुन तो सबसे ज़्यादा प्रभावित कौन होगी सर? कृषि होगी। बहुत अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन है, प्लीज़ स्टे कीजिएगा, रुके रहेगा।
अगला क्वेश्चन क्या है सर थर्ड नंबर का, निम्न में से किससे जलवायु परिवर्तन का क्रायोजेनिक संकेतिक प्राप्त किया जाता है? भाई यहाँ में किन में से जलवायु परिवर्तन का क्रायोजेनिक संकेत प्राप्त किया जाता है? तो यहाँ चारों में से किसको जलवायु संकेत का क्रायोजेनिक कहा जाता है, किससे प्राप्त किया जाता है? ऑप्शन ए क्या है आइस कोर, ऑप्शन बी क्या है सर जीवाश्मित पराग, ऑप्शन सी क्या है वृक्ष वलय वर्दी, ऑप्शन डी क्या है इवो इवोपराइट निपेक्स। जल्दी से बता दीजिए किसको क्रायोजेनिक संकेत माना जाता है, प्राप्त किया जाता है जलवायु परिवर्तन का। इन तीनों में, इन चारों में से आंसर क्या जाएगा सर आपकी? यहाँ पर जलवायु परिवर्तन का क्रायोजेनिक संकेत जिसको हम मानते हैं वो क्या है सर आपकी? आइस कोर है। क्या है सर? आइस कोर है। आई बात समझ में कैसे पता लगता है? मेनली आइस कोर को एक संकेत मानते हैं। Question number fourth, Kyoto protocol निम्न से संबंधित है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर, सबसे इंपॉर्टेंट आज का मेरा फेवरेट क्वेश्चन कि क्योटो प्रोटोकॉल निम्न में से किससे संबंधित है? भाई क्योटो प्रोटोकॉल किस चीज़ से संबंधित है? वायु प्रदूषण से, ग्रीन हाउस गैस से, जलवायु परिवर्तन से या जल परिवर्तन, जल प्रदूषण से? जल्दी बता दो प्यारे बच्चों, क्योटो प्रोटोकॉल किस चीज़ से संबंधित है? वायु प्रदूषण से, ग्रीन हाउस गैस से, जलवायु परिवर्तन से या जल प्रदूषण से? तो किस चीज़ से रिलेटेड करता है, किस चीज़ को कोरिलेटेड करता है सर? जो वाटर पोल्यूशन हो रहा है ना सर, आपका जल प्रदूषण हो रहा है, वो क्योटो प्रोटोकॉल उससे रिलेटेड है सर आपकी। अगला क्वेश्चन क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी सर फिफ्थ नंबर का, कि यहाँ पर कौन सी चीज़ सही सुमेलित नहीं है? निम्न से कौन सी चीज़ सही सुमेलित, मतलब मैचिंग कौन सी सही नहीं है, डिसमैच कौन सी हो रखी है, मिसमैच कौन सी हो रखी है? ऑप्शन ए क्या, प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन कब हुआ था? 1979 का। ऑप्शन बी क्या दे रखा है सर आपके, प्रथम विश्व शिखर सम्मेलन एजेंडा 21, प्रथम शिखर सम्मेलन प्लस फाइव उन्नीस सौ सत्तानवे, कार्बन व्यापार मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो यहाँ पर सर किसका किससे रिलेटेड नहीं है? तो सर आपको ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। सर देखो, प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन 1979 में हुआ था, प्रथम विश्व शिखर सम्मेलन का एजेंडा 21 था, प्रथम शिखर सम्मेलन प्लस फाइव nineteen seventy nine, nineteen ninety seven के अंदर। लेकिन सर कार्बन व्यापार किससे रिलेटेड नहीं है सर आपके? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ मूव करते हैं। क्या है सर सिक्स नंबर का क्वेश्चन? आपकी नज़र से नज़र मिलाते हुए जल्दी से पढ़ लीजिएगा। कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण इनमें से किससे शुरू हुआ था? भाई कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण यहाँ किस चीज़ से शुरू हुआ था? क्योटो प्रोटोकॉल, अर्थ शिखर सम्मेलन, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल या जी एट शिखर सम्मेलन? जल्दी से बता दीजिएगा सिक्स नंबर के क्वेश्चन का आंसर कि कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण इनमें से किससे शुरू हुआ था? क्योटो प्रोटोकॉल, अर्थ शिखर सम्मेलन, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल या जी एट शिखर सम्मेलन? तो जल्दी से बता दीजिएगा। तो अभी देखो कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण किससे होता है सर आपके? क्योटो प्रोटोकॉल। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन गलत इसलिए मान लेते क्योंकि यहाँ पर क्या दे रखा था, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो यहाँ आंसर क्या जाता है बच्चा, समझ सकते हो आप लोग, ये कार्बन क्रेडिट किससे रिलेटेड होता है? क्योटो प्रोटोकॉल से। आंसर सिक्स का क्या कर दोगे आप? ए कर दोगे। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ मूव करते हैं। क्या है सर सेवन नंबर का क्वेश्चन? निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का पहला देश है जिसने भूमंडलीय तापन के प्रतिकरण के लिए कार्बन टैक्स लगाने का प्रस्ताव रखा? भाई यहाँ पर कौन सा विश्व का ऐसा पहला देश है जिसने भूमंडलीय तापन के प्रतिकरण के लिए कार्बन टैक्स लगाने का प्रस्ताव रखा था? तो कौन सा ऐसा देश था? Australia, Germany, Japan, New Zealand. जो कार्बन की मात्रा बढ़ रही थी उसके ऊपर टैक्स लगाने का कार्य कौन से देश ने सबसे पहले शुरुआत की थी? और एक बहुत अच्छा सराहनीय कदम था सर ये आपके। तो यहाँ ये जो देश है उस देश का नाम क्या है सर आपके? न्यूजीलैंड। क्योंकि अगर कार्बन की मात्रा बढ़ेगी तो आपको पता है कि ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ेगा, ताकि पृथ्वी का टेम्परेचर क्या हो जाता है, जिससे इंक्रीज हो जाता है। इंक्रीज हो जाएगा तो ग्लेशियर की बर्फ पिघलेगी, पिघलेगी तो सर आपके जलवायु में पूरा चेंजेज आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट्थ, निम्नलिखित में से किसने सुझावा, सुझाया था कि पृथ्वी का धुरी पर अवस्था बदलना जलवायु परिवर्तन के लिए कारक है? भाई किसने बताया था कि ऐसा कि पृथ्वी का धुरी पर अवस्था बदलना, मतलब यहाँ से अवस्था जो चेंज कर रही है पृथ्वी आपकी धुरी के ऊपर, वो किसने बताया था कि एक जलवायु चेंजेस का कारण है? रॉबर्ट हुक ने, या फिर मिलुटिन मिलानकोविच ने, या जॉर्ज सिम्पसन ने, या फिर टीवी चैम्बरलेन ने। तो कौन सा ऐसा वैज्ञानिक था जिसने जलवायु परिवर्तन के लिए बताया था एक कारक पृथ्वी की धुरी पर अवस्था बदलना? रॉबर्ट कोच या मिलुटिन मिलानकोविच या फिर जॉर्ज सिम्पसन या फिर टीवी चैम्बरलेन। जल्दी से बता दीजिएगा एट्थ नंबर के क्वेश्चन का आंसर। तो यहाँ पर कौन था सर आपके? मिली, मिलुटिन मिलानकोविच कौन था सर आपकी अवस्था बदलने के लिए जलवायु परिवर्तन वाला काम बताया था। ठीक है सर, तो मिलुटिन मिलानकोविच किसने बताया था कि पृथ्वी का धुरी पर अवस्था बदलना जलवायु परिवर्तन के लिए एक कारक है सर। ठीक है सर, उसके बाद सर अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, नाइन्थ नंबर के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन समझना बहुत अच्छा है। जुगाली करने वाले पशुओं से जिस ग्रीन हाउस गैस का निस्सरण होता है वह कौन सी है? मतलब जब पशु, जैसे आपने पशु हैं भाई आपके, उन्होंने चारा खा लिया, चारा खाने के बाद वो क्या करते रहते हैं, कुछ देर तक क्या करते रहते हैं, जुगाली करते रहते हैं, मतलब मुंह के अंदर ही खाने का पाचन करते रहते हैं। ठीक है, तो उनके जुगाली करने से कौन सी ग्रीन हाउस गैस निस्सरण होती है, कौन सी ग्रीन हाउस गैस निकलती है? चार ऑप्शन आपकी आंखों के सामने आपसे नज़र मिलाए हुए हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन या सी एफ सी या फिर क्लोरोफ्लोरोकार्बन या नाइट्रस ऑक्साइड। जल्दी से बता दीजिएगा कौन सी गैस निकलती है जल्दी से प्यारे बच्चों। तो आपको पता होना चाहिए सी सर जब वो जुगाली करते हैं तो एक मीथेन गैस निकलती है, क्योंकि उनकी आमाशय के जो फोर्थ पार्ट होता है, गट होती है, उसके अंदर कौन सी गैस मिलती है सर आपके, कौन सी मिलती है, मीथेन गैस। ठीक है, तो ये चीज़ मैंने पहले ही बता रखी है और केमिस्ट्री में अच्छे से कवर करवा दूंगा आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर टेंथ क्या है?
है वैश्विक उष्मन उत्सर्जन के कारण होता है। भाई वैश्विक उष्मन उत्सर्जन का कारण क्या होता है? नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड के या कार्बन मोनोऑक्साइड के या हाइड्रोजन हाइड्रोकार्बन के। तो वैश्विक उष्मन उत्सर्जन का कारण क्या होता है प्यारे बच्चों? दसवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो वैश्विक उष्मन उत्सर्जन का कारण होता है प्यारे बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, वैश्विक उष्मन का उत्सर्जन का जो कारण होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड के। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होती है, किस चीज़ के कारण वृद्धि होती है? ग्रीन हाउस, जो ग्रीन हाउस इफेक्ट प्रभाव में काफ़ी वृद्धि हो रही है डे बाय डे, कौन सी गैस के कारण? कार्बन मोनोऑक्साइड गैस के कारण, कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण, ऑक्सीजन के कारण या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके कारण पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में काफ़ी वृद्धि हो रही है? तो आपको बार बार एक चीज़ माइंड में आ रही होगी, सर कौन सी गैस के ज़्यादा बढ़ने से सर ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ रहा है? सर आपके C O two, carbon dioxide gas के बढ़ने से पर्यावरण में ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या हो रहा है प्यारे बच्चों? बढ़ रहा है। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आपकी स्क्रीन के सामने आप लोगों के मद्देनज़र क्या है सर आपके है भूमंडलीय तापन का कारण है भाई। भूमंडलीय जो तापन है उसका कारण क्या है? भारी वर्षा, कार्बन डाइऑक्साइड की में वृद्धि, कार्बन डाइऑक्साइड में कमी या वनों में वृद्धि। जल्दी से बता दीजिएगा कि भूमंडलीय तापन का कारण क्या है। ठीक है, तो क्या कारण है भाई भूमंडलीय तापन का कारण? प्यारे बच्चों 25 नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो सर भूमंडलीय तापन का जो कारण क्या होगा? तो सर कार्बन डाइऑक्साइड गैस में वृद्धि। देखो ये क्वेश्चन दस बार एग्जामिनर पूछे, लेकिन एक लाइन चेंज कर देता है, पूछने का वे चेंज कर देता है, आंसर वो ही जाता है सर आपके क्या सी ओ टू का बढ़ना। तो आगे से ध्यान रखोगे ना आप, अब गलत नहीं करोगे ना क्वेश्चन बार बार। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर मुँह करते हैं। यहाँ देखो फिर आ गया क्वेश्चन इससे रिलेटेड थोड़ा सा। अब देखो निम्नलिखित में से कौन सा सार्वत्रिक तापन ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी? यहाँ पर ऐसा कौन सा है कि जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है? सर देखो एक ही तरह के क्वेश्चन को अलग अलग तरह से घुमाया गया है, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प, वाटर वेपर्स और या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर सर आपके सारे के सारे भाई आपके मीथेन हुई, कार्बन डाइऑक्साइड हुई, जल वाष्प, ये सारे के सारे ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने के लिए उत्तरदायी होते हैं सर आपके। आपके बाद इसके बाद सर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्वाधिक भंगुर पारिस्थितिक तंत्र है जो वैश्विक तापमान द्वारा सबसे पहले प्रभावित होगा? तो यहाँ कौन सा एक ऐसा पारिस्थितिक तंत्र है जो वैश्विक तापमान के बढ़ने से सबसे पहले मतलब प्रभावित होता है? वो कौन सा ऐसा है सर आपके? आर्कटिक व ग्रीनलैंड हिमचादर, बी क्या है अमेजन वर्षा वन, सी क्या है टैगा, डी क्या है भारतीय मानसून। तो फोर्टीन नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा सर आपके। तो आर्कटिक व ग्रीनलैंड हिम चादर जो होता है वो वैश्विक तापमान के बढ़ने से सबसे पहले क्या होगा सर आपके प्रभावित होगा। मतलब ये जो ग्लेशियर की जो बर्फ़ है आर्कटिक महाद्वीप, आर्कटिक महाद्वीप व ग्रीनलैंड जो कि जो हिम चादर पे चढ़ी हुई है, हिम मतलब क्या होती है, बर्फ़ की जो चादर होती है वो पिघलने लगेगी और वो सबसे पहले प्रभावित होगा। आई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अभी तक जिस बच्चे ने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और लास्ट में वीडियो के कमेंट करके ज़रूर बताना सर मेरा नाम ये, मेरे इतने क्वेश्चन सही हुए हैं, आज की क्विज में मैंने इतना सीखने को मिला। मतलब रेगुलर प्रोग्रेसिव रिजल्ट लेके आओ आप, मज़ा आएगा आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है सर आपके सामने, देखो सर फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा, क्या है देखो सर, निम्नलिखित में से किस देश में विश्व के तापमानों पर आंकड़े इकट्ठा करने के लिए वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित नहीं किया गया है? भाई यहाँ पर किस देश में विश्व के तापमानों पर आंकड़े इकट्ठा करने के लिए वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित नहीं किया गया है? पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। अल्जीरिया में, ब्राज़ील में, केन्या में या भारत में? तो यहाँ सर अपना जो देश भारत है वहाँ पर वायुमंडल चौकसी स्टेशन अभी तक स्थापित नहीं किया गया है सर, अभी तक वायुमंडल चौकसी स्थापित नहीं किया गया है प्यारे बच्चों, ठीक है। अब क्वेश्चन आते हैं सर सिक्सटीन की तरफ मुंह करते हैं, क्या है सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन? निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार की जलवायु कार्य योजना क्लाइमेट एक्शन प्लान के आठ मिशन में सम्मिलित नहीं किया गया था? भाई यहाँ पर कौन सा भारत सरकार की जलवायु कार्य योजना क्लाइमेट एक्शन प्लान के आठ मिशन में सम्मिलित नहीं किया गया था? सौर शक्ति, आणविक ऊर्जा, अपशिष्ट ऊर्जा से परिवर्तन या वन रोपण। जल्दी से बता दीजिएगा सिक्सटीन नंबर के क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार की जलवायु कार्य योजना, ठीक है, क्लाइमेट एक्शन प्लान के आठ मिशन में सम्मिलित नहीं किया गया है? तो सौर शक्ति को सम्मिलित किया गया है, नहीं किया गया? बिल्कुल सर किया गया है, लेकिन जो आणविक ऊर्जा होती है, एटॉमिक एनर्जी होती है, उसको सम्मिलित नहीं किया गया है। अपशिष्ट से ऊर्जा परिवर्तन को कर लिया गया है और वन रोपण को भी सर सम्मिलित किया गया है। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित में से कौन सा पिछली शताब्दी में पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि प्रदर्शित करता है? यहाँ पर ऐसा कौन सा है जो पिछली शताब्दी में पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि को प्रदर्शित करता है? 0.6 डिग्री सेल्सियस, 0.7 डिग्री सेल्सियस, 0.8 डिग्री सेल्सियस, 0.9 डिग्री सेल्सियस। तो कौन सा है जो पिछली शताब्दी में पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि को इंगित करता है, बढ़ाने का कार्य करता है? तो सर सेवनटीन नंबर के क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा सर आपके 0.8 डिग्री सेल्सियस। मतलब पृथ्वी का तापमान कितना बढ़ चुका है सर, पहले था चौदह पॉइंट कुछ और अब लगभग पंद्रह के लगभग, पंद्रह डिग्री सेल्सियस के लगभग पृथ्वी का तापमान ओवरऑल हो चुका है, जो एक दर्शाता है कि ग्लोबल वार्मिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है पृथ्वी के ऊपर और ग्लेशियर के बर्फ के पिघलने का चांसेस बहुत ज़्यादा है सर आपके, क्योंकि सी ओ टू की मात्रा, सी एफ सी की मात्रा और मीथेन की मात्रा काफ़ी बढ़ चुकी है सर। क्वेश्चन नंबर एटीन, जलवायु परिवर्तन का कारण क्या है? भाई जलवायु परिवर्तन का कारण क्या होता है भाई आपकी? ग्रीन हाउस गैसें, ओजोन परत का क्षरण या फिर प्रदूषण या उपयुक्त सभी। भाई जो जलवायु के परिवर्तन का सबसे मेन कारण क्या होता है? एटीन नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। ग्रीन हाउस गैसें, ओजोन परत का खत्म होना, क्षरण होना, प्रदूषण या उपयुक्त सभी।
तो आपको अच्छे से बताया कि सर ये तीनों ऑप्शन सही है। सर ग्रीन हाउस गैसों का बढ़ने के कारण, प्रदूषण बढ़ने के कारण और ओजोन परत की जो लेयर है वो डेस्ट्रॉय होने के कारण सर ग्रीन हाउस गैसेज वगैरह ये सारी चीज़ें तो किस चीज़ को प्रभावित करता है सर? जलवायु को परिवर्तन करता है। आई बात समझ में? मौसम का परिवर्तन होता है। आई बात समझ में? बिल्कुल सर। देखो EVS एक ऐसा सब्जेक्ट है, इतनी मजाक इसमें कर नहीं सकता क्योंकि एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप कंसेप्टली समझना है, जिसके अंदर टॉपिक को रिलेटेड करने हैं सर आपके पर्यावरण से रिलेटेड, और बहुत अच्छा टॉपिक है। आप इसमें इंटरेस्ट लेकर क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा तो मज़ा अलग ही आएगा भाई आपके, ठीक है। और ज़्यादा इसके इतने चैप्टर नहीं है सर आपके, जल्दी कवर हो जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित गैसों में कौन सी एक गैस धरती पर जीवन के लिए हानिकारक और लाभदायक दोनों है? यहाँ पर एक ऐसी कौन सी गैस है सर जो धरती के ऊपर जीवन के लिए लाभदायक व हानिकारक दोनों होती है? Oxygen, ozone, nitrogen, carbon dioxide gas. तो यहाँ पर तीनों में से कौन सी गैस है जो सर लाभदायक भी है, हानिकारक बोले तो नुकसानदायक भी है? तो बता दो प्यारे बच्चों, 19 नंबर के क्वेश्चन का आंसर मुझे अब भी दे दो। तो सर कार्बन डाइऑक्साइड गैस एक ऐसी है जो धरती के ऊपर जो लाभदायक भी होती है, लाभदायक किन के लिए होती है? पेड़ पौधों के लिए, ठीक है। लेकिन नुकसानदायक किसके होती है? मनुष्य के लिए, हमें नुकसान पहुंचाती है। और नुकसान क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अगर बढ़ेगी तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी। आई बात समझ में? अगला क्वेश्चन क्या है 20 नंबर का, आज कार्बन डाइऑक्साइड CO2 के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश कौन सा है? कौन सा ऐसा देश है जिसके अंदर CO2 की मात्रा सबसे ज़्यादा बढ़ रही है? चीन में, जापान में, रूस में, संयुक्त राज्य अमेरिका में। जल्दी से बता दीजिएगा कि ऐसा कौन सा देश है जिसमें CO2 की मात्रा सबसे ज़्यादा बढ़ रही है। प्यारे बच्चों जल्दी से बता दीजिएगा 20 नंबर के क्वेश्चन का आंसर, 20 नंबर के क्वेश्चन का आंसर सर बता दो। अरे बोलो, दिल के राज खोलो। चीन के साथ खोलोगे? चीन तो सर बर्बाद कर रहा है। और आप एक चीज़ बता दूं, जितने बच्चे टिकटॉक इंस्टॉल कर रखे हैं उनको मैं बता दूं, आज से 5 दिन पहले टिकटॉक का जो रिव्यू था वो कितना था सर आपके 4.5 के लगभग, और आज टिकटॉक का रिव्यू आ चुका है सर 1.5 के लगभग। और आप भी जितनी भी चाइनीज ऐप है कोशिश कीजिएगा कि आप जितनी अनइंस्टॉल करें, क्योंकि देखो ग्लोबल वार्मिंग ये बढ़ा रहा है, CO2 के अंदर सबसे ज़्यादा उत्सर्जन करने वाला देश ये, आज तुम्हें घर के अंदर कैद करने वाला देश भी यही मान के चलो, क्योंकि सर कोविड नाइन्टीन जो फैली है वो भी चाइना से, ऐसे कई कर्मकांड कर रखे हैं इस चाइना ने। तो एक एंग्री वाला इमोजी तो सेंड कर ही सकते हो अभी, समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। और बाकी तो आपकी इच्छा है, आप चाहो जो कर सकते हो। स्वतंत्र भारत के स्वतंत्र नागरिकों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर 21, आत्मनिर्भर बनो, ठीक है। वायुमंडल में ओजोन परत, वायुमंडल में ओजोन परत वर्षा करती है, प्रदूषण उत्पन्न करती है, पृथ्वी और पराबैंगनी किरणों से जीवन की रक्षा करती है, वायुमंडल में ऑक्सीजन उत्पन्न करती है। तो वायुमंडल में ओजोन परत का कार्य क्या होता है? फंक्शन ऑफ ओजोन लेयर। प्यारे बच्चों जल्दी से बता दीजिएगा 21वें नंबर के क्वेश्चन का आंसर। तो पृथ्वी पर जो अल्ट्रावायलेट रेज आ रही है, पराबैंगनी किरणें आ रही है, उनसे आपके जीवन की क्या करती है सर? ये क्या करती है? सुरक्षा करती है। जल्दी बता दो, हो गया आंसर। प्यारे बच्चों लाइव जुड़ा करो, सवा दस वाली क्लास के अंदर, सवा आठ बजे वाली क्लास के अंदर, ठीक है, दोनों क्लासों के अंदर लाइव आया करो और रात्रि के अंदर जो क्लास होती है उसमें भी आया करो, आना तो है ही। निम्नलिखित में से कौन सी गैस ओजोन परत के ह्रास के लिए उत्तरदायी है? मतलब ओजोन जो लेयर होती है उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है प्यारे बच्चों? तो कौन सी gas? Nitrous oxide, chlorofluorocarbon, carbon dioxide, carbon monoxide. तो सर आपके ओजोन परत के ह्रास के लिए ख़त्म करने के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी होती है? तो सर क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसको हम क्या बोलते हैं, सी एफ सी। क्या बोले बच्चा? सी एफ सी ओजोन परत को ख़त्म करने के लिए क्या होती है सर आपकी? नुकसानदायक होती है। आई बात समझ, जो ओजोन लेयर के डुप्लीकेशन का कार्य करे, ख़त्म करने का कार्य आजकल वो कौन कर रही है सर आपके सी एफ सी। इसीलिए तो एसी वगैरह का, फ्रिज वगैरह का, जो आपके शीत संग्रह वगैरह है, इनका प्रयोग आप लोग प्लीज़ कम किया करो, ताकि आपका जो ओजोन लेयर बचे बचे तो अल्ट्रावायलेट रेज पृथ्वी पे नहीं आए, वो नहीं आएंगी तो सर आपके बेनिफिट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 23, ओजोन परत मुख्यतः जहां अवस्थित रहती है वह है भाई, ओजोन परत कहाँ पर होती है सर आपके? जल्दी से बता दीजिएगा। ट्रोपोस्फेयर में या फिर स्ट्रेटोस्फेयर में या मीजोस्फेयर में या फिर आयनोस्फेयर में। तो सर ओजोन परत सर कहाँ स्थित होती है? सर कहाँ स्थित होती है? स्ट्रेटोस्फेयर में। आई बात समझ में? सर ओजोन परत का मुख्यतः कहाँ स्थित होती है प्यारे बच्चों? आंसर दे दीजिएगा। तो सर आपको आंसर मिल गया होगा कि सर ओजोन परत कहाँ स्थित होती है। ओजोन परत कहाँ स्थित होती है प्यारे बच्चों? तो ओजोन परत स्ट्रेटोस्फेयर में स्थित होती है, समताप मंडल में, ठीक है। ये कौन सा भाई आपका ट्रोपोस्फेयर, आपके क्षोभ मंडल। ये कौन सा मेसोस्फेयर मतलब मध्य मंडल, और ये क्या आयनोस्फेयर मतलब आयन मंडल। तो कहाँ होगी? स्ट्रेटोस्फेयर में। क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित में से कौन सा एक ओजोन परत की क्षीणता के लिए उत्तरदायी नहीं है? यहाँ पर एक ऐसा कौन सा है जो ओजोन परत को डिस्ट्रॉय होने के लिए उत्तरदायी नहीं होता? प्रतिशीतकों में मतलब जो आपके कूलेंट होते हैं उसमें प्रयुक्त होने वाला सी एफ सी ट्वेल्व है, विलायक के रूप में प्रयुक्त मैथिल क्लोरोफार्म, या फिर अग्निशामन में प्रयुक्त होने वाला हैलोन बारह सौ ग्यारह या नाइट्रस ऑक्साइड। प्यारे बच्चों जल्दी से बता दीजिएगा निम्नलिखित में से कौन सा एक ओजोन परत की क्षीणता के लिए उत्तरदायी नहीं है प्यारे बच्चों। तो ओजोन परत की जो ख़त्म होने की जो क्षीणता होती है उसके लिए कौन सा उत्तरदायी नहीं है? चौबीसवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो विलायक के रूप में प्रयुक्त मैथिल क्लोरोफॉर्म जो होता है सर आपके, वो ओजोन परत की क्षीणता के लिए उत्तरदायी नहीं होता है प्यारे बच्चों। तो चौबीसवें का आंसर क्या जाएगा सर आपके? बी जाएगा। चौबीसवें का आंसर क्या जाएगा? बी जाएगा। विलायक के रूप में प्रयुक्त मैथिल क्लोरोफॉर्म जो होता है वो ओजोन परत की क्षीणता के लिए उत्तरदायी नहीं होता है। आई बात समझ में जर। अब क्वेश्चन आता है ट्वेंटी फाइव, सूर्य से आने वाला हानिकारक पराबैंगनी विकिरण कारण हो सकता है। सूर्य से जो हानिकारक जो पराबैंगनी किरण आ रहा है वो किसका कारण हो सकता है? यकृत कैंसर का, मस्तिष्क कैंसर का, मुख्य कैंसर का या त्वचीय कैंसर का? जल्दी से बता दीजिएगा कि सूर्य से जो हानिकारक पराबैंगनी किरण आ रही है वो किस चीज़ का कारण हो सकती है? भाई लीवर कैंसर का, ब्रेन कैंसर का, मुख्य कैंसर का, त्वचीय कैंसर का। जल्दी से बता दीजिएगा सर, जो अल्ट्रावायलेट रेज आ रही है सूर्य से वो किस चीज़ का कारण हो सकती है प्यारे बच्चों? तो जल्दी से आंसर दे दो। तो यहाँ पर सर आपका जो स्किन कैंसर होता है, मैंने कहा कौन सी होती है एक्चुअली पराबैंगनी किरण जो नुकसान पहुंचाती है? अल्ट्रावायलेट सी। आई बात समझ में। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या है सर? इनमें से कौन क्लोरोफ-, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के लिए सत्य नहीं है? भाई यहाँ पर कौन सा क्लोरोफ्लोरोकार्बन के लिए सत्य नहीं है? यह प्रशीतकों के रूप में प्रयोग में लाई जाती है, यह ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं देती है, समताप मंडल में ओजोन घटाने में उत्तरदायी है, यह निचले वायुमंडल में अक्रियाशील है। मैंने कहा यह प्रशीतकों के रूप में प्रयोग में लाई जाती है, ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं देती, यह समताप मंडल में ओजोन घटाने में उत्तरदायी है, यह निचले वायुमंडल में अक्रियाशील है। कौन सी सर? 26 नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। ठीक है, यह क्या होती है? ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं देती है। आई बात समझ में? इनमें से कौन क्लोरोफ्लोरोकार्बन के लिए सत्य नहीं है? तो कौन सत्य नहीं है? तो यहाँ पर ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान जो नहीं देती है वो सर, क्योंकि ये आपको पता है कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन तो काफ़ी इंक्रीज करते हैं सर ग्रीन हाउस इफेक्ट को। अभी बार बार रिपीट कर रहा हूँ ना क्वेश्चंस को। अगला क्वेश्चन क्या है? सत्ताईसवां, ओजोन परत पृथ्वी से करीब कितनी ऊंचाई पर? भाई पृथ्वी से ओजोन लेयर की जो ऊंचाई है वो कितनी? 50 किलोमीटर, 300 किलोमीटर, 2000 किलोमीटर, 20 किलोमीटर। अरे बोलो ओजोन परत पर कहाँ जाकर पूछोगे, कितनी ऊंचाई पे जाओगे तब आपको ओजोन परत मिलेगी? तो लगभग सर आपकी 20 किलोमीटर की लगभग की ऊंचाई पर पृथ्वी से क्या है सर आपकी ओजोन परत। ठीक है सर, आपके 20 से 30 किलोमीटर अप्रोक्सीमेट मान के चलो सर आप लोग। ठीक है सर, क्या है सर ओजोन लेयर आपकी स्थित है, तो 20 किलोमीटर से 30 किलोमीटर के लगभग क्या होती है सर आपके ओजोन परत होती है। आई बात समझ में प्यारे बच्चों? तो सर आंसर करके आ जाओगे डी। अगला क्वेश्चन 28 नंबर का, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन जिसको मैं बोल रहा हूँ। निम्न में से किसने तिब्बत पठार के ऊपर वर्ष 2005 में ओजोन आभा मंडल, ओजोन हेलो का पता लगाया था? ओजोन हेलो का नाम सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है सर, सुना होगा, कंफर्म सुना होगा, अब सुन लिया होगा, ठीक है। तो कौन सा ऐसा साइंटिस्ट था, कौन सा वैज्ञानिक था जिसने सन 2005 में ओजोन आभा मंडल, ओजोन हेलो का पता लगाया था? M Molana, Joseph Furman, G W Kent Moore ने या मार्क्स रेक्स ने? बुक्स के अंदर नहीं मिलेगा आपको ये क्वेश्चन, करंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, बहुत सेलेक्टेड किए क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं और अलग-अलग बुकों से उठा उठा कर, कहीं से नेट से उठा उठा के बनाए हैं आपके लिए, ताकि क्वेश्चन बच्चा लेवल के मिले आप लोगों को। जी डब्ल्यू कैंट मूर ने सर पता लगाया था वर्ष 2005 में ओजोन आभा मंडल का, जी डब्ल्यू कैंट मूर ने। क्वेश्चन नंबर 29, ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक है भाई। ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक कहाँ है? भारत के ऊपर, अफ्रीका के ऊपर, अंटार्कटिका के ऊपर, यूरोप के ऊपर। जल्दी से बता दीजिएगा, जो ओजोन छिद्र होता है उसका निर्माण सर्वाधिक कहाँ होता है? भारत के ऊपर, अफ्रीका के ऊपर, अंटार्कटिका के ऊपर, यूरोप के ऊपर। प्यारे बच्चों 29 नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दो सर आप लोग। तो 29 नंबर के क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा सर? अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक है। क्वेश्चन नंबर 30, निम्नलिखित पदार्थों में से कौन से ओजोन रिक्ति कारक हैं? भाई यहाँ पर इतने पदार्थ, उनमें से ओजोन रिक्ति कारक हैं भाई आपके क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हेलोन्स या कार्बन टेट्राक्लोराइड। तो जल्दी से बता दीजिएगा सर, निम्नलिखित पदार्थों में से कौन से ओजोन रिक्ति कारक हैं? तो कौन से ओजोन रिक्ति कारक हैं इन सभी पदार्थों में? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हेलोन्स या कार्बन टेट्राक्लोराइड। प्यारे बच्चों तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा सर आपके? हेलोन्स भी हैं और कार्बन टेट्राक्लोराइड भी जो होते हैं वो ओजोन के रिक्तिकारक में हेल्प करते हैं, मतलब ख़त्म करने में। तो आंसर क्या जाएगा सर? सर रिक्तिकार भरने में और सर ख़त्म करने में मेनली तो काम करता है सर कौन सा? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो रिक्तिकारक पूछा तो रिक्तिकारक का आंसर क्या देके आओ? सेकंड और थर्ड सही आंसर हो जाएगा, केवल सेकंड और थर्ड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, बहुत अच्छा क्वेश्चन। ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है भाई आपकी? ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाते हो आप लोग? 16 सितंबर को, 5 जून को, 23 मार्च को, 21 अप्रैल को। 31वें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा भाई। ओजोन परत का जब संरक्षण दिवस होता है वो कब मनाते हो? अरे बोलो। 31वें नंबर के क्वेश्चन का आंसर नहीं आया है आप लोगों का। तो ओजोन परत संरक्षण जो दिवस होता है वो कब मनाया जाता है सर? 16 सितंबर को। आई बात समझे। और सर यहाँ पर तीसरे क्वेश्चन में एक बार करेक्शन कर लेना वापस आप लोग। तो तीसरे क्वेश्चन में आंसर क्या जाएगा? फर्स्ट भी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी होता है और ये आपके हेलोन्स भी होते हैं, कार्बन टेट्राक्लोराइड, तीनों होते हैं सर आपके, ठीक है। तो आंसर क्या जाएगा? डी जाएगा। इसको करेक्शन कर लीजिएगा, कई बार मिस्टेक हो जाती है, मैं भी इंसान हूँ भाई आपके, ठीक है। तो सर आप लोग कर लिया करो, थोड़ा बहुत अपनी तरफ से कर लिया करो।
ठीक है, कई बार एक आधा क्वेश्चन हो जाता है इतने क्वेश्चनों में, बाकी आप ध्यान दिया करो बाकी अदर क्वेश्चंस के ऊपर होता है तो मैं आपको सही करा देता हूँ, यहाँ नहीं तो कमेंट सेशन के अंदर। वैज्ञानिकों की निम्न टीमों में किसने सर्वप्रथम अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र का पता लगाया था? भाई किन कौन से देश की वैज्ञानिक टीम ने सर्वप्रथम ये पता लगाया था कि अंटार्कटिका महाद्वीप के ऊपर ओजोन छिद्र का पता लगाने वाली जो टीम थी वो कौन सी थी? रूसी टीम थी, जर्मन टीम थी, अमेरिकन टीम थी, ब्रिटिश टीम थी। प्यारे बच्चों जल्दी से आंसर दे दीजिएगा बत्तीसवें क्वेश्चन का। तो सर यहाँ पर ये जो टीम थी वो कहाँ की टीम थी सर आपकी? डी जो आंसर है वो जाएगा। ब्रिटिश की जो टीम थी वो क्या थी सर आपकी? ओजोन छिद्र का पता लगाने वाली अंटार्कटिका महाद्वीप के ऊपर सबसे पहले पता लगाया था सर। ठीक है सर। अगला क्वेश्चन थर्टी थ्री क्या है सर? थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन क्या है? फ्रिज में कौन सी गैस भरी जाती है भाई? फ्रिज में कौन सी गैस भरो थे? अमोनिया, मैक्रो, ये मैफ्रॉन, मैथेन या फिर एसिटिलोन? एसिटिलोन जल्दी से बताओ, मैं बता रहा हूँ, आप जल्दी से आंसर दे दो। फ्रिज में कौन सी गैस भरवाओ हो? अरे बोलो। वैसे तो एक्चुअली में मैफ्रॉन की जगह <laughs> ऑप्शन थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, ये मैफ्रॉन नहीं होता भाई, यहाँ पर क्या होता है, फ्रियोन होता है। आई बात समझ में? तो फ्रियोन गैस हम भरते हैं, क्योंकि करेक्शन हो जाता है टाइपिंग करने में। एक आधे क्वेश्चन के लिए आप लोग इतना माइंड पे मत लिया करो, लेकिन सही मैं करवा रहा हूँ ना आप लोगों को। तो सर फ्रियोन जो गैस होती है, जो फ्रियोन जो गैस होती है वो कहाँ भरते हैं हम सर? फ्रिज के अंदर, रेफ्रिजरेटर के अंदर। आई बात समझ में? अगला क्वेश्चन थर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन क्या है सर? निम्न ग्रीन हाउस गैसों में से ऐसी कौन सी है जिसके द्वारा ट्रोपोस्फेयर में ओजोन प्रदूषण नहीं होता है? भाई यहाँ इतनी ग्रीन हाउस गैसें हैं, उनमें से ऐसी कौन सी गैस है जिसके द्वारा ट्रोपोस्फेयर में ओजोन प्रदूषण नहीं होता है? मीथेन, कार्बन मोनोऑक्साइड या नाइट्रोजन ऑक्साइड या जल वाष्प। तो कौन सी ऐसी गैस है जिसके द्वारा ट्रोपोस्फेयर में ओजोन प्रदूषण नहीं होता है? चौंतीसवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड एक ऐसी गैस होती है जिसके द्वारा ओजोन लेयर डुप्लीकेशन नहीं होता है। बाकी आपके नाइट्रोजन ऑक्साइड आपके, ठीक है, मीथेन आपके, जल वाष्प, ये सब क्या करते हैं, ओजोन को ख़त्म करने का कार्य करते हैं। पैंतीसवां, भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ स्थित है सर आपके? नई दिल्ली में है, शिमला में है, देहरादून में है या भोपाल में है? सर भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ स्थापित है? ठीक है सर, बीस सर मैंने कहा सर कहाँ स्थित है, जल्दी से बता दीजिएगा। भारतीय वन्य जीव संस्थान गलत बता रहे हो सर।
पैंतीसवें का आंसर सही नहीं बता रहे आप लोग, तो पैंतीसवें का आंसर जाएगा प्यारे बच्चों, कहाँ स्थित है? देहरादून के अंदर स्थित है। कहाँ स्थित है बेटा? देहरादून के अंदर स्थित है भारतीय वन्यजीव। अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर का, भारत में मैंग्रोव मतलब बोले तो ज्वारीय वन वनस्पति मुख्यतः पाई जाती है। तो भारत में मैंग्रोव ज्वारीय वनस्पति कहाँ पाई जाती है? मालाबार तट में, सुंदरबन तट में, कच्छ का रन में या फिर दंडकारण्य जगह में? तो जल्दी से बता दीजिएगा कि भारत के अंदर मैंग्रोव वन जो बोलते हैं ज्वारीय वन वनस्पति कहाँ पाई जाती है? सुंदरबन में है बच्चों, बिल्कुल सच्ची, हाँ भाई इसी में तो पाई जाएगी। ठीक है, अगले पॉइंट पे मैं चलना चाहूँ, इससे पहले आपको एक छोटा सा पॉइंट मैं करना चाहूँ कि सर जो ये सुंदरबन है वो कहाँ पर है सर? आपके पश्चिम बंगाल के अंदर। आदि सर आपको कराएंगे, ठीक है, अच्छे से ज्योग्राफी के अंदर, और कुछ हम EVS में कवर कर लेंगे, कुछ ज्योग्राफी में मिक्सर चलेगा, क्योंकि मैं और आदि सर खुद एक दूसरे से कोरिलेटेड करके बहुत अच्छी अच्छी चीज़ों का लेवल देने की कोशिश कर रहे हैं प्यारे बच्चों। ठीक है, दिल से दिल तक Gs Planet के साथ रहो और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है, जो भी करना है कर दो, लेकिन वीडियो देखो ज़रूर पूरी। आई बात समझ में। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में लागू किया गया था? तो भारत में वन्य जीव संरक्षण जो किस साल लागू किया गया था जल्दी से बता दो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है सर। 1962 में, 1970 में, 1972 में, 1982 के अंदर। तो जल्दी से बता दो भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? सैंतीसवें क्वेश्चन का आंसर दे दो। तो भारत में कब लागू किया गया था सर? उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था सर आपके। अगला क्वेश्चन अड़तीसवां क्या है सर? वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थापित है? तो वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थापित है? हैदराबाद में, नैनीताल में, सोलन में, देहरादून में। तो कहाँ पर स्थित है सर वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थापित है? हैदराबाद, नैनीताल में, नैनो से नैनीताल, आगे मैं गाना नहीं गाऊंगा, सोलन से, देहरादून से, जल्दी से बता दो। अड़तीसवें क्वेश्चन का आंसर सर आपके कहाँ से? आपके देहरादून के अंदर स्थापित है। अब कई ये हैं, कई वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में पूछते हैं कहाँ स्थित है, ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छे आते हैं, इनको भी एक बार कवर कर लीजिएगा, फटाफट देख लीजिएगा, बहुत बड़ा जीके होता है सर। वैसे निम्नलिखित में से कहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं भाई? कहाँ पर सदाबहार वन पाए जाते हैं जल्दी से बता दीजिएगा। मालवा के पठार में, पूर्वी घाट में, या फिर पश्चिमी घाट से, या छोटा नागपुर पठार के अंदर। तो सर छोट सदाबहार वन कहाँ पाए जाएंगे? तो सर जल्दी से आंसर दे दीजिएगा। तो सदाबहार वन ज़्यादातर सर कहाँ पाए जाते हैं? पश्चिमी घाट के अंदर। आई बात समझ में?
सदा जिनके अंदर बाहर रहती है, सदा बाहर गानों की तरह सदा बाहर वन होते हैं। आई बात समझ में? आपकी ज़िंदगी में भी बाहर आएगी तब कोई आपकी ज़िंदगी में आएगा। वृक्षा आच्छादित क्षेत्र कौन सा सर्वाधिक है भाई यहाँ पर, जहाँ पर वृक्ष सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, जहाँ पर वृक्ष सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं पूर्वी दक्कन में या फिर उत्तरी मैदान क्षेत्र में, पश्चिमी पट में या पूर्वी तट में। जल्दी से बता दीजिएगा चालीसवें क्वेश्चन का कि सबसे ज़्यादा वन कहाँ पाए जाते हैं। तो पूर्वी जो ढक्कन होता है उसके अंदर क्या पाए जाते हैं, सर्वाधिक वन वाला क्षेत्र। अगला क्वेश्चन 41 नंबर का क्वेश्चन, निम्न में से भारत में किस राज्य संघीय क्षेत्र के भौगोलिक क्षेत्रफल का अधिकतम भाग वन आच्छादित क्षेत्र है? मतलब भारत में किस राज्य में संघीय क्षेत्र के भौगोलिक क्षेत्रफल का अधिकतम वनों वाला जो राज्य है वो कौन सा है सर आपके? त्रिपुरा, अंडमान व निकोबार, नागालैंड, नागालैंड लिख रखा है इसने, नागालैंड नहीं होता, नागालैंड और मिजोरम। ध्यान दीजिएगा आप लोग 41 नंबर के क्वेश्चन का। तो सर जो मिजोरम है, जो भारत में राज्य संघ क्षेत्र के भौगोलिक क्षेत्रफल के अनुसार सर सबसे ज़्यादा वनों वाला राज्य मिजोरम है। अगला क्वेश्चन 42, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार अधिक है? यहाँ पर किस महाद्वीप में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार अधिक है? किसमें? अफ्रीका में, एशिया में, ऑस्ट्रेलिया में, दक्षिण अमेरिका में। तो किसके अंदर महाद्वीप के अंदर उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार सबसे अधिक होता है? बयालीसवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा सर। तो बयालीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा बच्चों? बी, एशिया महाद्वीप के अंदर। अगला क्वेश्चन 43, भारत के निम्नलिखित में से कौन सा नगर वृक्षारोपण में विशेषता रखता है? भाई भारत का ऐसा कौन सा नगर है जो वृक्षारोपण में विशेषता रखता है? मतलब पेड़ लगाने में सबसे ज़्यादा जो योगदान करने वाला भारत का कौन सा नगर है सर आपके? विजयवाड़ा, चंडीगढ़, शिलांग या वालपराई? जल्दी से बता दीजिएगा 43 नंबर के क्वेश्चन का आंसर। अरे बोलो जल्दी से बोलो, दिल के राज खोलो। वालपराई बिल्कुल है पराई, लेकिन आंसर आपका यही जाएगा, सबसे ज़्यादा पेड़ लगाने का कार्य। अगला क्वेश्चन चौवालीसवां, किस देश में उसके भौगोलिक क्षेत्र का उच्चतम प्रतिशत वन आच्छादित क्षेत्र है? मतलब जहाँ पर उसके भौगोलिक क्षेत्र से भी ज़्यादा मतलब जो मिलते हैं वो किस देश के अंदर सर आपकी? अरे तो जल्दी से बता दो ना आप लोग कि भाई सपोज करो जैसे उसका 100 हेक्टेयर, अरे ये क्या हो रहा है, मतलब 100 हेक्टेयर जैसे उसका क्षेत्रफल है तो उसके ऊपर सबसे ज़्यादा वन पाए जाने वाला, मतलब ऐसा नहीं कि भाई उसके 100 हेक्टेयर से भी ज़्यादा वन कहाँ साइड में थोड़ी निकल के आ जाएंगे भाई आपके, वो निकल गए, मुझसे ध्यान देना सर आप लोग। मैंने क्या कहा सर, 100 हेक्टेयर क्षेत्रफल के ऊपर सबसे ज़्यादा वन पाए जाने वाले, सर बताओ कौन से देश में यहाँ पर सर्वाधिक वनों का क्षेत्रफल किसके अंदर है सर? भारत के अंदर, चीन के अंदर, इंडोनेशिया, जापान। मतलब सर जहाँ पर वन ज़्यादा है मनुष्य कम है। आई बात समझ, एक तरह से वो मान के चलो। लेकिन चौवालीस क्वेश्चन का आंसर क्या दोगे सर? जापान। जापान एक ऐसा देश है जहाँ पर सर आपके उसके क्षेत्रफल के अंदर सबसे ज़्यादा वनों का क्षेत्रफल है। आई बात समझ में। अगला क्वेश्चन 45, क्या है सर? राष्ट्रीय वन्य नीति में भारत की कुल भौगोलिक क्षेत्र के कितने प्रतिशत पर वन रखने का लक्ष्य है? सर राष्ट्रीय वन नीति में भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र पर कितने प्रतिशत जगह पर वन रखने का जो लक्ष्य है? एक चौथाई, ये चौथाई या आधा, पांचवा या फिर एक तिहाई। जल्दी से बता दो कितना वन होना चाहिए भौगोलिक क्षेत्र पर भारत के अंदर, कितना राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार, जल्दी से बता दीजिएगा सर। आपकी एक तिहाई हिस्से पर क्या होगा सर आपके? केवल वन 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 वन, पेड़ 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 पौधे, तो आप भी लगाओ पेड़ पौधे। अगला क्वेश्चन 46 क्या है सर आपकी? गैवेलियस घड़ियाल बहुयात में पाया जाता है। भाई घड़ियाल बहुयात में सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? गंगा में, गोदावरी में, कृष्णा में या कावेरी में, कहाँ मिलता है ये सर आपके? जल्दी से बता दीजिएगा सबसे ज़्यादा कहाँ मिलती है इनकी संख्या घड़ियाल की, कौन सी नदी के अंदर मिलती है? अरे बोलो, अरे बोलो, 46 नंबर के क्वेश्चन का आंसर बोलो, कौन सी नदी के अंदर ये घड़ियाल सबसे ज़्यादा मिलते हैं? तो सर गंगा नदी के अंदर मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 क्या है? भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में सदन सघन वन वनार वनावरण, अच्छा ये लिख रखा है सघन वनावरण का प्रतिशत है, थोड़ा सा इसमें करेक्शन कर लीजिए अगर आप लोग। तो भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में सघन वनावरण का प्रतिशत है लगभग आठ प्रतिशत, दस प्रतिशत, बारह प्रतिशत, लगभग चौदह प्रतिशत। जल्दी से बता दीजिएगा कुल भौगोलिक क्षेत्र में सघन वनावरण का प्रतिशत कितना होता है। आंसर नहीं आ रहा आप लोगों का सैंतालीसवें क्वेश्चन का। तो सर यहाँ पर लगभग बारह प्रतिशत के ऊपर किसका प्रतिशत है? वनावरण का प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन 48 का क्या है सर? 48 नंबर का क्वेश्चन क्या है? भारत की सबसे बड़ी मछली है। भाई अपने देश में पानी के अंदर जो सबसे बड़ी मछली पाई जाती है वो कौन सी है? Stone fish, whale shark, marlin या हिल्सा? जल्दी से बता दीजिएगा। तो सर आपको पता है कि भारत के अंदर भी व्हेल मछली मिलती है, ठीक है, व्हेल शार्क जो होती है वो सबसे बड़ी मछली होती है। अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, world wide fund W W F का प्रतीक कौन सा जानवर? भाई डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्रतीक कौन सा जानवर होता है? शेर होता है, जॉइंट पांडा होता है, या हॉर्नेबल हॉर्नबल होता है, या सफ़ेद भालू होता है? जल्दी से बता दीजिएगा। World wide fund W W F का प्रतीक कौन सा जानवर होता है? उनचासवें क्वेश्चन, फोर्टी नाइन नंबर के क्वेश्चन पर। तो जॉइंट पांडा जो होता है वो किसका प्रतीक होता है? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का। लास्ट क्वेश्चन आज का आपकी स्क्रीन के सामने क्या है? भारत के किस राज्य में उसके शेख क्षेत्रफल का अधिकतम प्रतिशत क्षेत्र वनों वाला है भाई आपके, ठीक है। तो जल्दी से बता दीजिएगा कि भारत के किस राज्य में उसके क्षेत्रफल का अधिकतम प्रतिशत क्षेत्र वनों वाला है। तो सर आपके ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो चुका है, अभी भी गलत करोगे ना तो एक दो चार और मैं लगाऊं कान के नीचे। अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड। तो सर वहाँ पर ज़्यादातर क्या है सर आपके मिजोरम आएगा। आई बात समझ में। आज की प्यारी सी थॉट प्यारे बच्चों के लिए क्या है सर, जिस दिन मरोगे उस दिन एक पेड़ लेकर साथ जलाओगे, क्या लिख रखा है, जिस दिन मरोगे उस दिन एक पेड़ लेकर साथ जलोगे, प्रकृति का जो कर्ज है वो चुका दो यारो, जीते जी तो पेड़ में तो लगा दो यारो, कम से कम दो पेड़ तो लगा दो यारो ज़िंदगी के अंदर, तो पृथ्वी का जो कर्ज है वो तो उतार दो आप लोग, दो पेड़ तो लगाओ कम से कम। मैंने तो पाँच के लिए बोला था, तो पाँच में अगर और भी पॉसिबल हो तो दो तो लगा के जाओ ज़िंदगी में, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि आपने किसी और चीज़ का पेड़ लगाया हो, उसके भी फल आएंगे भाई, थोड़ा सा धीरे रखो। तो आज आपका चैनल की, आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा। आज का ज्ञान यहीं समाप्त करता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट नए EVS पार्ट सेकंड में, रात्रि सवा आठ बजे साइंस के लिए आ जाना लाइव। जय हिंद दोस्तों।